आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम फार्मर डिस्ट्रेस इंडेक्स के बारे में बात करेंगे। किसानों के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ है ये और बहुत ज़रूरी भी है ये। तो ये मैं पीपीटी वाइज चलूँगा और आपको एक एक चीज़ किसानों के बारे में सब कुछ everything I will share with you. तो CRIDA, Central Research Institute for Dryland Agriculture और आईसीआर, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ा Indian Council of Agriculture Research, दोनों ने मिलके अर्ली वार्निंग सिस्टम, जिसको फार्मर इंडेक्स बोला जा रहा है, डिस्ट्रेस इंडेक्स बोला जा रहा है, इस पे काम किया है। और आपको बता दूं कि बस आप मान लीजिए कि शायद साल के अंत तक या फिर अगले साल ये लॉन्च भी हो जाएगा, तो बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। मेरे ख्याल में इसी साल के अंत तक ये लॉन्च हो जाएगा। अब ये दो तीन महीने कह रहे हैं, बट फिर भी, बट आपको कोई डिस्ट्रेस नहीं होने वाला। लाइव क्लासेस है, एक एक सेशन ढाई से तीन घंटे का, मजा आ जाएगी दोस्तों, क्योंकि ट्वेंटी आवर्स से ऊपर बड़ी मेहनत लगी है। डार्क फोर्टी कूपन कोड आपको यूज करना है। लाखों रुपए का ये मॉड्यूल आता है, बट हमने सिर्फ छह सौ रुपए का ये निकाला है। किसी भी तरीके से मैनिपुलेशन से आप बच जाए। हमको पता है मैनिपुलेशंस की वजह से प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। हमको ये भी पता है कि इंसान परेशान हो जाता है रिलेशनशिप में, हर जगह मैनिपुलेशन हमको देखने को मिलता है। लेकिन अब किसी भी तरीके की ब्रेन वॉशिंग को आप रोक सकते हैं डार्क साइकोलॉजी के कोर्स से, तो आप फटाक से अवेल करो। तो क्या है फार्मर डिस्ट्रेस इंडेक्स? देखो नाम देखो, फार्मर डिस्ट्रेस इंडेक्स। भारत में आधे से ज्यादा लोग, पचास प्रतिशत से ज्यादा लोग किसान में, इनडायरेक्ट या डायरेक्ट किसानी में है, लेकिन जीडीपी पे कंट्रीब्यूशन अट्ठारह परसेंट है। हालांकि फार्मिंग सेक्टर से ही सब चलता है, वो प्राइमरी सेक्टर है, फिर सेकेंडरी, फिर टर्जरी, राइट। तो किसान हमारा परेशान है, कई बार उसको पैसे नहीं मिलते हैं जितना उसने उगाया, कई बार क्रॉप खत्म हो जाता है। भारत किसान सुसाइड में बहुत ऊपर है, पूरी दुनिया में काफी ऊपर है, क्योंकि भारत में काफी किसान जो है हर साल दस हजार से ज्यादा किसान सुसाइड कर लेते हैं, आप समझ रहे हो। तो ये बड़ा एक ऐसा आंकड़ा है जो दिल झकझोर देने वाला है। एमएसपी मिलता है वीट एंड राइस पे, तो पूरा देश वीट एंड राइस ही उगा रहा है। हालांकि हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, इन सब पे भी ध्यान देना चाहिए, पल्सेस पे ध्यान देना चाहिए। अभी आपने देखा कि टमाटर के प्राइसेस ऊंचा ऊंचे जा रहे हैं। देखिए होता क्या ना कि अगर बहुत कोई चीज़ें सस्ती मिलने लगी तो किसान जो ना उसको उगाना ही छोड़ देते हैं। तो टमाटर के साथ भी हुआ था अभी, ठीक है। तो जब किसान उगाना छोड़ देगा तो प्राइस उसके ऊपर, क्योंकि भाई किसान को भी तो पैसा चाहिए ना, वो क्या खाएगा, आप ये समझिए। तो बुरी हालत है यहाँ पे। तो इसको कम करने के लिए ये डिस्ट्रेस इंडेक्स निकाला है। अब ये क्या मेजर करता है, ये मेजर करता है, इंडेक्स है तो कुछ ना कुछ मेजर करेगा ये। तो ये मेजर करता है हार्डशिप्स और सफरिंग, परेशानियां जो फार्मर्स फेस कर रहे हैं। क्यों? क्लाइमेट चेंज की वजह से। नहीं पता कब बारिश हो जाए, अभी जैसे इतनी बारिश हो रही है, है ना। क्रॉप फेलियर जो हो जाता है, प्राइस वोलेटिलिटी की प्राइस ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। टमाटर का एग्जांपल डेढ़ सौ रुपए किलो बिक रहा है। इनकम लॉस जो होती है, इन सारी चीजों को किसान जो है वो देखे, मतलब किसान को ये सारी क्या-क्या परेशान कर रही है, और उसके बाद फिर इंडेक्स। अब देखिए इसमें जीरो टू वन, वन मतलब एक्सट्रीम डिस्ट्रेस है और जीरो मतलब नो डिस्ट्रेस है। मतलब आप समझिए कि 100 मार्क्स तक इसमें रेटिंग है, मतलब 100 मार्क्स तक दिए जाएंगे, ठीक है। तो अब इंडेक्स जो है वही एग्रे-, एग्रेरियन डिस्ट्रेस जो है, बहुत परेशानी है किसानों को, उसको हमें देखते हैं कि कम करेगा। और ये बहुत अच्छा है क्योंकि देखिए आपके पास डेटा होना चाहिए। एक बार अगर आपके पास डेटा आ गया ना तो फिर आप उस जगह पे पहुंच सकते हो और वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। तो इसमें सरकार, non government organisations, everyone, farmers, central, state, हर कोई है यहाँ पे, क्योंकि किसानों की बात है ना। तो ये एक तरीके से क्रांतिकारी स्टेप है एग्रीकल्चर में, क्योंकि इससे हम अपने किसानों तक पहुंच सकते हैं। अब वो सही है कि इंप्लीमेंट इसको कैसे करते हैं, तो प्रोएक्टिव स्टेप्स जो है हम इसको ले सकते हैं। तो क्या-क्या बेनिफिट्स है? सबसे पहली बात तो यही है कि इसमें उन एरियाज को आइडेंटिफाई किया जाएगा, जैसे कहीं पे बहुत ज्यादा सुसाइड हो रहे हैं, ठीक है, तो उन एरियाज को आइडेंटिफाई किया जाएगा जहां पे सुसाइड बहुत ज्यादा है या जो बहुत परेशानी वाला कारण बनता है फार्मर्स के लिए, जहां पे हद से ज्यादा डिस्ट्रेस है, उन एरियाज को सबसे पहले यहां पे, अ, आइडेंटिफाई किया जाएगा। और उसके बाद टाइमली और टारगेटेड इंटरवेंशंस होंगे। सिर्फ सुसाइड की बातें हो तो एक्सट्रीम स्टेप हो गया, लेकिन बहुत और भी भाई इनकम नहीं हुई, कई बार किसान खेत छोड़ के चले जाते हैं कि भाई चलो पैसा तो कमाना ही है तो कुछ और ही कर लेते हैं, कोई लेबर मजदूरी कर लेंगे, हम क्या करेंगे। लेकिन यहाँ पे दोस्तों उसी को ही आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन कौन सी जगह है जो बहुत ही ज्यादा वल्नरेबल है, ठीक है। दूसरा भाई वेरियस स्कीम्स, भाई देखिए किसान को लेके बहुत सारे किसान क्रेडिट कार्ड हो गया, पीएम कृषि सिंचाई योजना हो गई, ढेरों स्कीम्स किसान को लेके लॉन्च की है। अब इसमें यह देखा जाएगा कि क्या ये स्कीम्स किसान तक पहुंची कि नहीं, क्योंकि हम सबको पता है कि जितनी भी सरकार स्कीम लॉन्च करती है बहुत कई बार 80 से 90% तो लोगों को पता ही नहीं होता कि ये स्कीम भी चल रही है। तो क्या ये पहुंची और क्या ये किसान के डिस्ट्रेस को कम कर रही है कि नहीं कर रही है। तीसरा बेनिफिट ये होगा कि रिसर्च एंड एनालिसिस, भाई आपके पास पूरा का पूरा डेटा है, तो क्या मतलब क्या यहाँ पे डिस्ट्रेस के कंसीक्वेंस होते हैं, कॉजेज होते हैं, किस वजह से किसान परेशान होता है और क्या उसके कंसीक्वेंस होते हैं। तो एक तरीके से रूरल डेवलपमेंट को इस डेटा को आप यूज कर सकते हैं कि आगे आने वाले समय में ऐसा ना हो और प्रेजेंट में सिचुएशन को हम कंट्रोल कर सकें। तो इंडेक्स जो है मल्टीपल सोर्सेस हैं डेटा के इनमें, ठीक है, ताकि आइडेंटिफाई करें और मॉनिटर करें कि आखिरकार फार्मर डिस्ट्रेस के साइन क्या है। स्टेप वन क्या है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है लोकल न्यूज़पेपर से। न्यूज़पेपर्स में भाई किसान के पास जाओगे, यहाँ पे किसान की प्रॉब्लम न्यूज़पेपर, तो पहले इंफॉर्मेशन तो कलेक्ट करो, कहाँ का एरिया है, कौन कौन से एरिया जहाँ पे किसान परेशान है, न्यूज़ प्लेटफॉर्म से, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, और कोई भी इंसिडेंट अगर फार्मर रिलेटेड, फार्मर डिस्ट्रेस से रिलेटेड है, उसको कलेक्ट करो। डेट रिपेमेंट हो गया, suicide, pest attack, droughts, floods, migration, ये सारे इंसिडेंट, इनसे रिलेटेड इंसिडेंट जो है उसको हम देखेंगे, ठीक है। अगला स्टेप जो है भाई देखो, एक बार हमको पता चल गया, हमारे पास इंफॉर्मेशन आ गई, ठीक है, उसके बाद हम किसानों को कांटेक्ट करेंगे, उनसे इंटरव्यूज लेंगे। आप समझ रहे हो, मार्जिनल, देखिए जो बड़े फार्मर्स हैं, 90% जो पूरा लैंड है वो तो 10% के पास है, जो अमीर फार्मर्स हैं, बाकी स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स आते हैं, ठीक है, जो बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, स्पेशली स्मॉल फार्मर्स, वो बहुत परेशान रहते हैं, छोटी जमीन होती है, कुछ उग नहीं पाता है, मुश्किल होता है। तो अब इसमें फिर उनके साथ हम सवाल जवाब करेंगे और ये सवाल पूछे जाएंगे कि भाई देखो क्या ड्रॉट, फ्लड्स, क्रॉप फेलियर आया है तुम्हारे यहाँ, आया है तो क्यों आया है, ठीक है, कब आया है, ये सारी चीजें, डेट बर्डन कितना, कितना तुमने कर्ज लिया है, उसके बाद जो एडेप्टिव कैपेसिटी है फार्मर्स और लोकल गवर्नमेंट डिफरेंट स्कीम्स, वो कितना, कि अगर मान लो कहीं लोकली तुम्हारे लिए स्कीम चलाई गई है, सरकार ने अगर तुम्हारे लिए स्कीम चलाई गई तो क्या तुम उसको ले पा रहे हो, तुम उसमें अडाप्ट कर पा रहे हो, लैंड होल्डिंग और इरिगेशन फैसिलिटी तुमको मिल रही है, तुम्हारा जो जमीन है उसमें बढ़िया उपज हो रही है, इरिगेशन फैसिलिटी बढ़िया से है, सेंसिटिविटी, मिटिगेशन और एडाप्टेशन स्ट्रैटेजी जो है, है कि नहीं, कि वो भी फेल हो जा रही है। उसके बाद फिर ट्रिगर्स, जैसे तुरंत मान लीजिए कि आप किसान के कोई बीमार पड़ गया तो क्या आप उसको ले पा रहे हो अच्छे से, उसकी वजह से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद जो सोशल साइकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं, तो ये सारी चीजें जो हैं किसानों से पूछी जाएगी, किसान जवाब देगा, उसके बाद ये मार्क्स मिलेंगे। अब इसमें जीरो टू वन है, आप ये समझ लो हंड्रेड तक है। जीरो मतलब कोई डिस्ट्रेस नहीं है और हंड्रेड मतलब सबसे ज्यादा डिस्ट्रेस है। जीरो से जीरो पॉइंट फाइव यानी कि पचास मार्क्स अगर मिल रहे हैं तो लो डिस्ट्रेस है। जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट सेवन मॉडरेट डिस्ट्रेस है और जीरो पॉइंट सेवन से ज्यादा जो है वो अच्छा खासा डिस्ट्रेस है, सीवियर डिस्ट्रेस है, समझ रहे हो। तो इसीलिए ये बहुत बढ़िया होगा और कमाल होगा। सिग्निफिकेंट जैसा कि हमने बताया कि इसमें जो सबसे परेशान फार्मर्स हैं उनको हम आइडेंटिफाई करके उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और जो आगे आने वाले समय में भी, जैसे मान लीजिए कि हमको पता हो गया कि इस एरिया में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्रॉप अच्छे नहीं है, ड्रॉट्स आते हैं, फ्लडिंग होती है, कोई मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, तो उन प्रॉब्लम्स को भी वहां पे जाके हम सॉल्व कर सकते हैं। फिलहाल आप सरकार के ये इनिशिएटिव्स बड़े इंपॉर्टेंट है। ई नाम बहुत इंपॉर्टेंट भाई, नेशनल एग्रीकल्चर मिशन उतना ज़्यादा तो नहीं हुआ, लेकिन 600 के करीब जो एग्रीकल्चर मार्केट है उनको ऑनलाइन कर दिया, ठीक है। बट ये बहुत अच्छा मेरे ख्याल में ऑनलाइन अगर आप कोई चीज़ कर दो बहुत बढ़िया है। बट अगेन किसान को पहुंचाओ, किसान को बताओ कि अब सब ऑनलाइन हो गया। पीएम कृषि सिंचाई योजना है, पीएम फसल बीमा योजना बहुत इंपॉर्टेंट इंश्योरेंस स्कीम, सीधा अकाउंट में पैसा डाल दिया, सॉइल हेल्थ कार्ड है, तो ये सारे सरकार की स्कीम है किसानों के लिए, बट फिर भी परेशानी तो है ही है। तो अभी और भी चीज़ें जो है वो करनी बाकी है। डार्क साइकोलॉजी का हमारा शानदार कोर्स आप अवेल करें, डार्क फोर्टी कूपन कोड यूज करें, हजार रुपए का कोर्स मात्र छह सौ रुपए में आपको मिलेगा। This is Siddhant Agnihotri signing off.